हलो फ्रेंड्स बहुत ही आसान तरीके से आज शीर कुर्मे की रेसिपी आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी जिसके लिए मैंने एक पैन के अंदर गी और काजु बदाम को रोस्ट कर लेंगे जिसके अंदर मैंने शेवाई भी दाल दीती अब इन तीनों को हम अच्छे स इसके अंदर हम लोग शुगर दाल देंगे शुगर आप आपके टेस्ट के साब से दाल यहाँ पर मैं एक स्पून दार रही हूँ अब इसके अंदर ना मैंने गिल्ला कोकोनट था ना अमारा गिल्ला कोकोनट दाला था कैसी लगी यह रेसेपी आप प्लीज बताना सस्क्र अबटो मा चनल थैंक यह वर वच एंद बहुछुन है